इजरायल और hamas के बीच जारी खूनी लड़ाई खत्म होने की बजाय और भीषण होती जा रही है। घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय दबावों के बावजूद इजरायल अपने कदम पीछे नहीं हटा रहा है। इजरायली सेना के हमलों से gaza में बर्बादी के निशान हर तरफ देखे जा सकते हैं। युद्ध विराम की कोशिशों के नाकाम होने के बाद से दोनों ही पक्ष एक दूसरे पर भयंकर हमलावर हैं। जंग के बीच ऐसी खबर सामने आई है जिससे सबका दिल दहल गया है। gaza शहर में एक हिंसक घटना में 70 से अधिक फिलिस्तीनी मारे गए। hamas के एक अधिकारी ने इजरायल पर योजनाबद्ध नरसंहार करने का आरोप लगाया। इजरायली सेना ने पूर्वी gaza शहर में हजारों फिलिस्तीनियों को पश्चिमी और दक्षिणी इलाकों में जाने के लिए निर्देशित किया और उनके पहुंचने पर उन पर गोलियां चला दी। hamas सरकार की मीडिया ने बताया कि ताल अल हवा क्षेत्र में 70 शव बरामद किए गए हैं। इसके साथ ही करीब 50 लोग लापता हैं। रिपोर्ट में बताया गया कि लोग सफेद झंडे लेकर इजरायली सेना को चेता रहे थे कि वे लड़ाके नहीं हैं, आम नागरिक हैं, लेकिन इजरायली सेना ने इन विस्थापित लोगों को बेरहमी से मार डाला। इजरायली सेना ने सभी फिलिस्तीनियों को gaza सिटी को खाली करने कहा है। इजरायली सेना ने सभी फिलिस्तीनियों को दक्षिण की ओर जाने का आदेश दिया है। इजरायली सेना ने युद्ध क्षेत्र के उत्तर, दक्षिण और मध्य में नए सिरे से हमले शुरू किए हैं, जिनमें दर्जनों लोग मारे गए। इजरायली सेना ने शहर में पर्चे गिराए, जिनमें लोगों से दक्षिण की ओर जाने के लिए कहा और कहा गया कि gaza सिटी एक खतरनाक युद्ध क्षेत्र बना रहेगा। 7 अक्टूबर 2023 को इजरायल पर hamas के हमले के बाद से अब तक इजरायली हमले में 38,000 से ज्यादा लोग मारे गए, जबकि तकरीबन 77,000 से ज्यादा लोग घायल हो गए। मारे गए ज्यादातर लोगों में शरणार्थी और आम लोग शामिल हैं। gaza की एक चौथाई आबादी खाने पीने और कुपोषण की गंभीर समस्या से गुजर रही है।